हाई फ्रेंड्स वेलकम तुदा डेस्ट देवा इंगल स्पधन क्लास। फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि अभी मैं 10th और 12th के बोर इक्टा में आने वाले questions के बारे आपको पड़ा रहा हूं तो कुछ नहीं बता रहा हूं बस questions को सब्सक्राइब करने का तरीका बता रहा हूं questions क्या होता है उसको solution मिल्ग क्या होता है यह सारी चाहिए बता रहा हूं ठीका फ्रेंड्स So let's start the class of the day Friends, आज मैंने क्वेश्चन लिखा है कि Complete the sentences using the function आप स्क्रीन पर देख लिजे Question नहीं है इसमें लिखा है कि Complete the sentences using the function in the brackets इसमें एक sentence लिखा है 38 नुमर पर कि रेखा is a girl रेखा is a girl फिर उसके बाद खाले जगा है और bracket में दिया है describing person describing person दिया है मतलब रेखा is a girl टिपकर छोड़ दिया है उसने अधूरा sentence आप को इस sentence को पुरा करना है उस person के बारे में describe करते हुए describing person अगर दिया हो तो describe करते हुए person के बारे में लिखिना है तो चलिए फिर बनाते हैं यहाँ पर रेख राधा है मैंने यहाँ पर राधा लिखा हुआ है राधा is a girl अभे आपर describing person उस person के बारे में आप कुछ भी भोल दूजिए चलिए ठीक है friends उस person के बारे में बताना है उसके किसी भी खुबी एकासियत के बारे में लिख दो ठीक है तो रेखा his account पर यहाँ पर लगाएंगे पहले who ठीक है who can sing very well रेखा वो लड़की है जो बहुत अच्छा का साहती है ठीक है friends किसी भी पर्सन के बारे में मैंने डिस्क्राइब कर दिया मिस उसके बारे में कुछ उसकी खुगिया बता दी उसका description हो गया अभी दूसरा है सुनी उसके बाद ठाली जाके दिया है और यह लास्ट में श्टर्डे में लिखा है मिस पास्ट की बात करनी है इसे कुई बाक्या जो उसने पास्ट में किया हूँ उसके बारे में निखेंग है अगर यह लिखा हूँ अऊच्छी जैसे लिखा हूँ अँकर जाएक हम सुनी अब हम इसली करें श्रूब आ थिआप कुछ पर h옥 की सुनिल वेंट टो मुंबई इस्टर सुनिल कर मुंबई गया ऑको फ्रेंस यह आपको कुछ भी लिख सकते हैं कि मैं जो लिख रहाँ वहींग आपको यह पर नहीं कि सुनिल प्लेज गाश यह अगुष कर आपको कि ऐपको डिस्क्राइबक पास्ट वोस्त सिर्फ आपको डिसक्राइब करना है ठीक है फीकॉस सहरे हॊता है मुझे ख्षमा कीजिएगा इसका हिंदी होता है कि ख्षमा कीजिएगा उसके बाद क्या किया रहा है कि रिक्वेस्टिंग यहां पर रिक्वेस्टिंग दिखाना है Excuse me, बोल दिया, उससे ही पता चाहिए जाना है कि request की बात नहां पर की जाने वाली है, तो आगे हम request में कुछ भी बोल सकते हैं, request करके, request करके हम कुछ भी बोल सकते हैं, जैसे sir, excuse me sir, may I have your pen please लिखना हो तो, please लिखतीजिए, ठीक फ्रोट, excuse me sir, may I have your pen please, okay friends, तो यह requested है, क्या मैं आपका pen ले सकता हूँ, तो यह होगा request, इस तरीके से अगर इस तरीके questions आए, तो उनको ऐसे solve करना होता है, और इस तरीके questions, मैं जितना कुछ भी पढ़ा रहा हूँ friends, वो सारे के सारो questions आएंगे exam में, और मैं यह नहीं कर रहा हूँ कि जो मैंने पढ़ाया वही आएगा, बट उस तरह के questions जरूर आएंगे, जैसे मैंने speech change करने के लिए पढ़ाया, फिर उसके बाद language function पढ़ाया, फिर उसके बाद picture को देखकर, उसके बारे में 10 sentences लिखने होते हैं, उसके बारे पढ़ाया, कापी कुछ पढ़ा चुका हो, जितना भी मैंने पढ़ाया है, और सारे के सारे questions उस तरह के questions पुछे जाएंगे, तो आपको अगर समझ जाते हो कि उन questions को solve कसे करना है, तो आपके लिए कोई मुश्किल चीज नहीं होगी, तो उम्मिद करता हो कि आज का class आपको अच्छा लगा होगा, और friends, अगर अच्छा लगता है, तो लाइक जाओर किया कि जिए आप लोग देख कर वीडियो अपना काम निकाल लेते हो, लाइक नहीं करते हो, आप लाइक करेंगे तो उससे मुझे कुछ पैसे नहीं करेंगे, बट मेरा क्या है, मुझे होसला मिलेगा, कि लोगों का अच्छा लग रहा है, तो मुझे वीडियो नहीं का और हुसला मिले के मैं बनाता रहोगा, ठीक है friends, और मैं तो बनाता ही रहोगा, आप लाइक करेंगे रहोगा, ठीक है friends, कोई ना कोई तो इससे लाबावाइंथ होगा, मिस किसी ना किसी को तो इससे फायदा हो रही होगा, ओके friends, friends अगर आप हमारे चानल पर नए हो, और हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को भी क्लिप कर दीजिए, और all notification को on कर दीजिए, ताकि हमारे हर वीडियो का notification आपको मिलता है, friends, अगर आप English सिखना चाहते हैं, तो, otherwise आप नहीं कर सकते हैं, तो अब तक हमारे वीडियो देखने के लिए, thanks, thanks a lot, and धनेवा,